Hey guys, welcome and welcome back to my channel, जहां हम पढ़ेंगे और आप समझेंगे। इस वीडियो में हम आज देखने वाले हैं feg02 का Solved Question Paper देखेंगे। स्क्रीन पे तो अभी हम एक पेपर चलाएंगे और बाकी सारी पीडीएफ्स जो है हमारे आ, वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। एंड uh, मैं आपसे uh, मैंने जो सजेशन और टिप्स uh, आपके साथ शेयर करे थे उसमें मैंने आपको बहुत कुछ uh, समझाया भी था। और मैं कुछ अभी जो पैराग्राफ है मैंने उसमें रिपोर्ट रिपोर्ट राइटिंग के लिए आपको समझाया था, राइट। और इस वीडियो में मैं बताऊंगी कि how to how to write you और write your composition and paragraphs. Okay, so जो हमारा question paper होता है एक्चुअली कुछ इस प्रकार का होगा आपका question paper, ठीक है, जिसमें आपको दो घंटे का टाइम मिलेगा और ये फिफ्टी मार्क्स का होता है और जिसमें आपको पासिंग मार्क्स ट्वेंटी लाना होता है, ठीक है। सो आपको फर्स्ट नंबर क्वेश्चन होगा, पैटर्न यही पेपर हो रहता है। फर्स्ट में आपको कंपोजिशन पूछेगा, सेकंड में पैराग्राफ, थर्ड में आपको लेटर या नोटिस या मैसेजेस में से कुछ दे सकता है, ठीक है। एंड फोर में आपको रिपोर्ट राइटिंग या NOTE MAKING के लिए कहा जाएगा, ठीक है। सब मैं आपको डिटेल में बताऊंगी। पहले मैं इस पेपर का जो भी है ना एक्सप्लेनेशन थोड़ा सा कर दूं। जो कंपोजिशन होता है ना और पैराग्राफ, आप एवी नहीं लिख दोगे कि या इम्पोर्टेंस ऑफ जो भी है हमारा noise pollution, TV medium of education, learning, so इस सब में आप ऐसे नहीं एक कहानी बनाया और लिख दिया, ऐसा कुछ नहीं करना है। फर्स्टली आप लोग को फोर पॉइंट्स हमेशा याद रखना है किसी भी ऐसे कंपोजिशन या पैराग्राफ को राइट करने के लिए, ठीक है। हमेशा ये चीज़ ध्यान रखना है कि आपको फोर पॉइंट याद रखना है। फर्स्ट हेडिंग, किसी भी चीज़ का हेडिंग जो ना प्रॉपर देना होता है, आ, उसके बारे में कुछ एक्सप्लेन नहीं करना होता, बस एक ऐसा प्रॉपर हेडिंग देना होता है जो कि यू नो थोड़ा सा एक्सप्लेनेशन की ज़रूरत होती है, ठीक है। सेकंड पॉइंट होता है आपका इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में आप क्या करोगे कि जो आपका टॉपिक हो उसके बारे में थोड़ा सा एक्सप्लेन करोगे कि इस क्या है, इसके बारे में क्या नहीं जानना चाहिए, क्या है, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। फोर में, थर्ड में आपको कहता है कि आप मेन बॉडी को कंपोज करो, ठीक है, यानी मेन बॉडी जो इसका इम्पोर्टेंस है आ, या इसकी बुराइयां हैं या समाज पे इसकी क्या असर पड़ता है या हेल्थ पे, जैसे नॉइज़ पोल्यूशन है तो हेल्थ पे क्या इशू होता है, आ, ये सारी चीज़ें आप आ, जैसे कि है तो वो आप करोगे, ठीक है। एंड लास्ट में आप कंक्लूजन निकालोगे, यानी इफ़ेक्ट्स वगैरह क्या पड़ता है, you know अगर आपको दे रहा है कि नॉइज़ पोल्यूशन है, आप नॉइज़ पोल्यूशन पे दे रहे हो, लिख रहे हो, तो आपको जो है ना इफ़ेक्ट बताना पड़ता है कि आपके हेल्थ के अलावा जो कंक्लूज़न इसके परिणाम क्या हो सकते हैं, ठीक है। ये जो मैंने बताया वो कंपोजिशन, ऐसे पैराग्राफ जैसे चीज़ों पे वर्क करता है। था, इस ये जो आपका ऐसे कंपोजिशन होगा वो आपको 350 वर्ड में लिखना होता है। इट मीन्स कि अढ़ाई पेज या हाँ अढ़ाई पेज या तीन पेज आप कवर कर सकते हैं, ठीक है। टेन मार्क्स का ये भी, ट्वेंटी मार्क्स का ये होता है। सेकंड सेकंड नंबर में वही क्वेश्चन है कि आपको वो तीन परफेक्ट काम करना है, ठीक है। फोर सॉरी फोर वो परफेक्ट काम करना है, ये ट्वेंटी टू हंड्रेड वर्ड का होगा एंड इसके मार्क्स भी टेन है, ठीक है। थर्ड में आपको कहेगा कि राइट द लेटर ऑफ, मतलब you know कोई भी लेटर या मैसेजेस या नोट्स नोटिस लिखने को कह सकता है, ठीक है। तो आप उसको भी क्लियर कर सकते हो। हमको हम, हम ज़्यादातर आपसे क्या यही सजेस्ट करेंगे कि आप लेटर प्रॉपर करो, क्योंकि लेटर इजी हो जाता है। क्योंकि मैंने भी ये एग्ज़ाम दे रखा है, मैं भी ignou से bca कर रही थी, सो, uh, मुझे पता है कि ये uh, थोड़ा सा लेटर आसान हो जाता है और आपको मार्क्स भी प्रॉपर मिलते हैं क्योंकि आप छोटे वर्ड में कवर करते हो। ऑफ कोर्स लेटर है तो आप एक से एक से डेढ़ पेज ही लिख पाओगे एंड uh, उसमें अब प्रॉपर आपको टेन मार्क्स uh, मिल जाता है, ठीक है। रीड एंड नोट्स मेकिंग करने को कहता है, जो कि uh, मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया हुआ है, जो कि मैं आपको लिंक को लिंक जो है आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी और ये PDF का भी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में होगा। सो, आपको बताया मैंने, वो आप वीडियो जाके ज़रूर चेकआउट कर लेना। अब देखते हैं हमारा सॉल्यूशन पार्ट को। या सो दिस इज़ june 2017 का question paper है, ठीक है। uh, तो ये क्वेश्चन में आपको पूछता है कि write the composition in about 350 words on any one of the following, मतलब जो भी इसमें चार आपको ऑप्शन देगा, आप चार में से कोई एक ऑप्शन को प्रॉपर क्लियर कर सकते हो। ग्लोबल सिटीजन के बारे में आपको बताना है, ठीक है, कि इंटरनेशनल्स लोग क्या अंडरस्टैंड कर पाते हैं इस चीज़ से। तो ये सोल्यूशन है, आप लोग देख लेना, ठीक है। PDF तो ऑलरेडी अपलोड हो ही जाएगा। टू नंबर क्वेश्चन में कहता है कि write the paragraph about 200 words on any one of the following, ठीक है। आ, हम ए नंबर का भी कवर करके आपको दिया है कि career can be be built any area of interest, ठीक है। आप कैरियर कहीं भी आ, अपना बना सकते हो एरिया के इंटरेस्ट पे, ठीक है। मतलब एरिया मतलब किसी भी क्षेत्र में आप बना सकते हो अपना कैरियर, इंटरेस्ट की बात होती है, ठीक है। सो, मैंने बी नंबर भी बताया और सी भी थोड़ा सा कवर हो गया, तो आप लोग चेक कर लेना, ठीक है। थ्री नंबर क्वेश्चन में क्या कहता है कि आपको एक आ,